Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम सिलाई की हेल्प से एकदम सिंपल और आसान तरीके से कान्हा जी की ये ड्रेस बनाने वाले हैं। ये रहा मेजरमेंट चार्ट, आप इसे किसी भी साइज़ के लिए बना सकते हैं। मैंने इसे बनाया है चार नंबर के कान्हा के लिए और चार नंबर के ही कान्हा को आपको पहना के दिखा रही हूँ। कान्हा जी को आपको इस तरह से बैठाना है। ये जो दो सीधी पट्टी है वो आगे से आएगी, ये देखें ये इस तरह से, और उसके बाद ये वाला हिस्सा हमारा यहाँ पीछे से आएगा और हमें इसे बांध देना है। बहुत ही खूबसूरत से ये नैपी ड्रेस है। इस तरह की ड्रेस आप कान्हा जी को पहना सकते हैं और इसके ऊपर से आप घेर भी पहना सकते हैं। कोई भी गोल घेर आप पहना दीजिए तो आपकी नैपी अटैच है चोली में, तो आपके लिए इजी हो जाएगा। और ये हल्की ठंडी के लिए तो ड्रेस एकदम बेस्ट है ही। आप इसे हल्की ठंडी में पहना सकते हैं या फिर आप कान्हा जी को एकदम हैवी ठंड में सुलाते वक्त इस तरह की ड्रेस पहना सकते हैं। सोते वक्त हमें थोड़ा सा लाइट वेट और कंफर्टेबल सा चाहिए होता है, तो ये ड्रेस एकदम परफेक्ट रहती है। आप देखिए इसकी फिटिंग कितनी अच्छी आई है। पीछे से आप देख सकते हैं, फ्रंट से मैं आपको दिखा देती हूँ। आप देखिए कोई भी घेर पहनाइए, कुछ भी पहनाइए, बहुत सुंदर लगेगा। तो चार नंबर के कान्हा को मैंने पहनाया है। मेजरमेंट चार्ट सभी साइज का मैंने आपको बताया ही है। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ। बट स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है। अब देखिए गाइस, आज हम सिलाई की हेल्प से बनाएंगे कान्हा की ड्रेस। ये मैंने यहाँ पे ऊन लिया हुआ है ग्रीन कलर का। तो सबसे पहले हम ये देखिए नौ नंबर की ये सिलाई है। वीडियो में क्लियर दिख नहीं रहा है बट ये नौ नंबर की है सिलाई। और ये जो ऊन है ये कढ़ाई करने के लिए आता है। मैं इसे डबल करके यूज़ करती हूँ तो ये हमारे नॉर्मल ऊन के जितना मोटा हो जाता है। इसमें बिल्कुल भी रेसे नहीं निकलते, इसलिए मैं इसका यूज़ करती हूँ। सबसे पहले हमें क्या करना है, ये देखें ये जो हमने खोला है वो वाला भाग इधर है और गोले वाला ऊन हमारा इस साइड में है। तो हम इस तरह से सिलाई रखेंगे और उसके बाद ऐसे करना है। ये हमने यहाँ पे किया, ऊन को फंसाया, इस तरह से करके निकाल लिया। हमारा फंदा पड़ गया, एक फंदा पड़ा, फिर हमने इस तरह से किया, यहाँ पे ऐसे करके निकाल लिया, दो फंदा पड़ा, तीन फंदा, चार फंदा, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। टोटल हमने दस फंदे डाले हैं। अब जो हमारा मेन गोले वाला ऊन है उसी से हम बुनाई शुरू करेंगे। इसे हम जो एक्स्ट्रा है वो कट कर देंगे। कैसे बुनना है, उल्टा उल्टा ही बुनना है। ये देखिए इस तरह से सिलाई को लगाइए और जो लंबा वाला ऊन है इसे हम ऐसे करके फंसाएंगे, यहाँ से निकाला, निकालने के बाद फंदे को गिरा दिया। एक फंदा हमने बुना, अगला फंदा भी हम सेम तरीके से बुनेंगे और जो हमने ये ऊन कट किया है इसे हम इसी में ऐसे करके दबाते चलेंगे। ये देखिए अगला फंदा भी हमने उल्टा बुन दिया, फिर अगले फंदे में हम डालेंगे और इसे हम इस तरह से इसमें दबा लेंगे। ये हमने उल्टा बुना, फिर हमने अगले फंदे में डाला, इसे हम यहाँ पे ऐसे करके दबा लेंगे। एकदम इजी है गाइस, आसानी से आप बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको इसे बनाने में। ये इस तरह से। तो चलिए ऐसे ही मैं इसे पूरा उल्टा उल्टा बुनती हूँ। तीन चार फंदा बना है, बचा है, पूरा बुन के दिखा देती हूँ। और उसे हमने दबाना छोड़ दिया उनको, हम उसे पाँच से छः फंदे तक दबाएंगे, फिर हम छोड़ देंगे। उसके बाद जो एक्स्ट्रा है आप कट कर सकते हैं। अगर आप इसे तुरंत बहुत पास से कट कर देंगे तो आपकी बुनाई जो है वो खुलने लगेगी, और इस तरह से कट करेंगे तो यहाँ पे ये आपका फंस जाएगा, तो आपकी बुनाई खुलेगी नहीं। हमने एक सिलाई उल्टी उल्टी बुनी है, ये हमारी अब दूसरी सिलाई है। ये देखें, ये इस तरह से करके हम उल्टा उल्टा बुनेंगे, ये दूसरी सिलाई। ऐसे ही हमें इसे लंबा करना है। एकदम इजी है गाइस, अगर आप बिगनर भी हैं तो भी आपको इसे बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। नॉर्मल उल्टा उल्टा बुनते चले जाना है। ये देखें दो सिलाई हो गई। तो चलिए अब ऐसे ही मैं इसे लंबा करती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी हमें क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे इसे इतना बुन दिया है। टोटल चालीस सिलाइयाँ मैंने बुनी है। चालीस सिलाई बुनने पे यहाँ पे हमारी टोटल बीस धारी उभर के आई है। तो यहाँ पे हमने दस फंदा डाल के चालीस सिलाइयाँ बुनी है चार नंबर के काने के लिए। मैं आपको सभी साइज में मेजरमेंट बता देती हूँ। सबसे पहले आप फंदे देख लें। जीरो साइज में आपको पाँच फंदा डालना है, एक नंबर में छः, दो नंबर में सात, तीन नंबर में आठ, चार नंबर में दस जैसा कि हमने यहाँ पे डाला है, पाँच नंबर में बारह, छः नंबर में चौदह, सात नंबर में सोलह, आठ नंबर में अट्ठारह, नौ नंबर में बीस और दस नंबर में चौबीस। और कितनी कितनी सिलाइयाँ बुनी अब ये देख लीजिए। जीरो साइज में आप बीस सिलाई बुनेंगे, एक नंबर में चौबीस, दो नंबर में अट्ठाईस, तीन नंबर में बत्तीस, चार नंबर में चालीस, पाँच नंबर में अड़तालीस, छः नंबर में छप्पन, सात नंबर में चौंसठ, आठ नंबर में बहत्तर, नौ नंबर में अस्सी और दस नंबर में छियानवे। यहाँ पास से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इतना बुनने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से ऊन को कट करना है। कट करने के बाद हम इसे ऐसे साइड करेंगे और साइड करने के बाद इसी सिलाई में फिर से हम दस फंदा डाल के और इतना ही बुन लेंगे। तो मैंने चार नंबर के काना के लिए दस फंदा डाल के यहाँ पे चालीस सिलाइयाँ बुनी है, तो फिर मैं यहाँ पे दस फंदा डाल के और चालीस सिलाइयाँ बुनूंगी तो एक पट्टी और मिलेगी। चलिए बुन लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी हमें क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे फिर से इतना ही बुन दिया है, ये एकदम सेम इतनी ही बड़ी पट्टी है। अब हमें क्या करना है, दोनों को ऐसे आपस में इकट्ठा बुन देना है। यहाँ से हम बुनते हुए आएंगे और पूरी सिलाई बुन लेंगे अपने इसी ऊन से, और ये वाला हम इसी में दबाते चलेंगे। चलिए बुन के दिखाती हूँ कि आपको कैसे बुनना है।
अब देखिए हमें कैसे बुनना है। नॉर्मल जैसे हम उल्टा उल्टा बुन रहे थे सेम वैसे ही बुनते चले जाना है। बस जब हमारा ज्वाइंट होगा तो हम ऊन को हल्का सा फंसाएंगे। दिखाती हूँ कैसे। अगर आप बिगनर भी हैं गाइस तो ये एकदम आसान तरीका है, एकदम सिंपल तरीका आपको बता रही हूँ बनाने का, आसानी से आप बना सकते हैं। ये देखिए, अब ये वाला हमें इसी में ज्वाइंट करना है तो इस तरह से करेंगे। ये नॉर्मल जैसे बुन रहे थे वैसे ही बुन देंगे। बस इसे हम यहाँ पे जो छोटा वाला ऊन है इसे हम इसमें ऐसे दबाते चलेंगे टाइट करके थोड़ा सा, ये इस तरह से। ये देखें, जैसे हमने ऊन को कट करने से पहले दबाया था सेम वैसे ही हमें यहाँ पे दबा देना है। अब हमारे सारे फंदे जो हैं वो इकट्ठा हो गए हैं, ये इस तरह से। बस चार से पाँच फंदों तक दबा दिया। अब आप इसे कट करके हटा सकते हैं। ये पहली सिलाई हमारी बुन गई। ज्वाइंट होने के बाद ये हमारी ज्वाइंट होते वक्त पहली सिलाई है। अब ये हम दूसरी सिलाई बुनने जा रहे हैं। ये भी सिलाई आपको याद रखनी होगी। तो चलिए बुन लेती हूँ। इसे हम थोड़ा सा लंबा बुनेंगे, फिर आपको दिखाती हूँ। बहुत ज़्यादा लंबा भी नहीं, बस थोड़ा सा। तो बुन लेती हूँ, फिर आगे आपको दिखाऊंगी हमें क्या करना है। ये देखिए, मैंने यहाँ पे ज्वाइंट करने के बाद इसे टोटल दस सिलाइयाँ बुन दिया है। और ये जो ऊन हमने देखिए यहाँ बीच से फंसाया था, इसे मैंने कट नहीं किया है। कट इस वजह से नहीं किया है जिससे आपको पता चलती रहे कि ये आपकी उल्टी साइड है। अभी हम घटाएंगे फंदा तो हमें ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि ये दोनों साइड से हमारा एकदम सीधा जैसा ही लगता है। अब मैं आपको बताऊँ, मैंने यहाँ पे टोटल दस सिलाइयाँ बुनी हैं। चार नंबर के लिए मैंने यहाँ पे टोटल दस सिलाइयाँ बुनी हैं। जीरो साइज़ में आप पाँच सिलाई बुनी है, एक नंबर में छः सिलाई, दो नंबर में सात सिलाई, तीन नंबर में आठ सिलाई, चार नंबर में दस सिलाई, पाँच नंबर में बारह सिलाई, छः नंबर में चौदह सिलाई, सात नंबर में सोलह सिलाई, आठ नंबर में अट्ठारह सिलाई, नौ नंबर में बीस सिलाई, दस नंबर में आपको चौबीस सिलाइयाँ बुननी है। उसके बाद हम इसे घटाना शुरू करेंगे। आप जिस साइड से भी इसे घटाना शुरू कर रहे हैं, आप अपना ये मार्क ध्यान दीजिए। अगर आप उल्टी साइड से घटाना शुरू कर रहे हैं तो आप जब ये मार्क आपका आए तभी घटाइए। सीधी साइड से शुरू कर रहे हैं तो जब आपका ये मार्क ना आए तब घटाइए। तो कैसे घटाना है, सिंपली सिर्फ दो फंदा एक में लेना है और बुन देना है। अब जब जब हम इस साइड आएंगे तब तब हमें घटाना रहेगा। ये देखिए, मार्क वाली साइड में मैंने घटाया है, तो जब जब हम इस साइड आएंगे तब तब हमें फंदा घटाना होगा। बीच के फंदों को हम नॉर्मल प्लेन बुन देंगे। ये देखें, घटाना बहुत इजी होता है गाइस, आसानी से आप इसे बनाइए और अपने कान्हा को पहनाइए। बहुत खूबसूरत इसकी फिटिंग आती है। ये देखिए, ये इस तरह से। अब लास्ट के जो दो फंदे हैं इन्हें भी हम आपस में बुन देंगे। ये हो गया। अब इधर हमें प्लेन उल्टा उल्टा बुन देना है। इधर कोई फंदे अब हमारे नहीं घटेंगे, नॉर्मल उल्टा उल्टा बुन देना है। फिर जब हम उस साइड जाएंगे, हमारा मार्क है उधर, तो फिर हम उधर अपना घटाएंगे। ऐसा ही करते करते लास्ट में हमारे पास ये एकदम ख़त्म हो जाएगा, पतला सा हो जाएगा। मैं आपको पूरा ये सिलाई बुन के दिखा देती हूँ जिससे आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो। ये देखें, इधर हमारा फंदा नहीं घटा।
इस तरह से। फिर आ गए हम अपने मार्क वाली साइड, इधर ही हमने घटाया था तो फिर हम इधर से घटा लेंगे। देखिए दो फंदा एक साथ बुन दिया, बीच के फंदों को प्लेन और फिर दो फंदा एक साथ बुनेंगे। इसी तरह से घटाना है। चलिए घटाती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए घटते घटते हमारे पास सिर्फ चार फंदा बचा है। सभी साइड में आपके पास ऐसे ही लास्ट में चार फंदा बचेगा। तो इस साइड हम प्लेन बुन रहे थे, इस साइड हम प्लेन बुनेंगे। ये इस तरह से लास्ट वाला दिखा दे रही हूँ जिससे आपको बुनने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। अब देखिए दो दो फंदा फिर से घटा लेंगे। ये दो फंदा हमने घटाया और फिर दो फंदा घटा दिया। अब इधर हमें घटाना नहीं है, इधर हमें बुनना है, तो सिर्फ यही दो फंदों को बुन लेंगे ये इस तरह से। और फिर यहाँ लास्ट में देखिए दो फंदा बचा है, इन दोनों फंदों को इस तरह से घटा दीजिए। एक फंदा बच गया। अब इसे हम ऐसे थोड़ा सा लंबा करेंगे, इसके बीच से ऊन को निकाल लिया। बस कट करके खींच लीजिए, ये हमारी नॉट आ गई ये इस तरह से। अब यहाँ पे ये जो है ऊन काट देते हैं। आप देखिए हमारा ये बन गया है। अब हमें यहाँ पे सिर्फ एक डोरी लगानी है। तो डोरी भी मैं आपको बिना क्रॉस या हुक के हाथ से ही बनाना बताती हूँ कि आप कैसे बना सकते हैं। तो इस तरह से ऊन लेना है, ये देखें, और ऊन हम ऐसे करके ये लूप बनाएंगे। ये देखिए, अब दो उंगली डालिए इसके बीच में और यहाँ से निकाल लीजिए। ये आपकी अब प्रॉपर नॉट बन गई है। दो उंगली डाल के इस तरह से निकाल लीजिए, फिर दो उंगली डालिए, निकालिए, ये आपका बुनता चला जाएगा। ऐसे ही आप लंबी सी डोरी जो है वो अपनी बना लीजिए। तो चलिए बना लेती हूँ, ऐसे देखें, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमने लंबी सी डोरी बना ली है। अब हम अपना ये पीस लेंगे और इसमें डाल दीजिए। मैंने यहाँ पे देखिए हुक ली है। हुक की जगह पे आप ये जो आपका डोरी है इसे आप सुई में डालिए और सुई से भी डाल सकते हैं। अगर आपको हुक चलाना आता है या नहीं आता है फिर भी आप अपने पास एक हुक ज़रूर रखें। इस तरह से डोरी वगैरह डालने के आपके काम आएगा। बहुत महंगी नहीं आती है, आप नॉर्मल वाली हुक ले लीजिए। ये इस तरह से, ये देखिए यहाँ से हम खींच लेंगे, ये हमारा बन के रेडी हो गया है। मैंने आपको सभी साइज में मेज़रमेंट बता ही दिया है, आप मेज़रमेंट चार्ट का एक बार स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो चलिए अब इसे पहना के दिखाती हूँ। तो ये देखिए गाइस, यहाँ पे जो ड्रेस है मैंने चार नंबर कान्हा को पहना दी है। एकदम सिंपल और आसान तरीके से आ गई है। आप भी एकदम इजीली बनाइए और पहनाइए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बैक से आप फिटिंग देख सकते हैं, फ्रंट से आप फिटिंग देख सकते हैं।
आप इसे हल्की ठंडी में पहना सकते हैं, आप इसे हैवी ठंडी में पहना सकते हैं। रात में कान्हा जी को सुलाते वक्त जब हम रज़ाई के अंदर सुलाते हैं तो उनकी जो भी वुलन ड्रेस मोटी मोटी हैवी सी होती है वो हम निकाल के कुछ इसी तरह की कंफर्टेबल वुलन में पहना के सुला देते हैं। तो ये आप सुलाते वक्त भी पहना सकते हैं। और इसके ऊपर आप कोई भी घेर पहनाएंगे तो चोली और नैपी एक साथ हो जाने की वजह से आपकी नैपी गायब नहीं होगी और इसी पे आप घेर भी पहना सकते हैं। मैंने बहुत सारी वीडियो पिछले साल अपलोड कर रखी है जो मैंने रबर बैंड के ऊपर घेर बताया है, मैं इस साल भी आपको बताऊंगी। तो इस तरह की ड्रेसेस आप यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।